नमस्कार, My Dish My Zayka dot com में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे kerri ka achar, यानी कि कच्चे आम का अचार। ये अचार वाकई में खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है, तो चलिए बनाते हैं। ये मैंने यहाँ पर वन के जी यानी कि एक किलो kerri ली है, जिन्हें मैंने काट कर और अच्छे से धोकर और इसे मैंने एक घंटे के लिए फ़ैन के नीचे सुखा लिया था। जब भी हम अचार बनाते हैं, किसी का भी अचार बनाते हैं, तो उसमें पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। मॉइस्चर अगर इसके अंदर रहेगा तो अचार बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। 500 ग्राम मैंने यहाँ पे सरसों का तेल लिया है। थोड़ा सा हम इसमें हींग लेंगे। चार चम्मच मैंने यहाँ पे सौंफ दाना लिया है। दो चम्मच मैंने यहाँ पे कलौंजी, दो चम्मच जीरा, तीन चम्मच मैंने यहाँ पे पीले वाली सरसों यानी कि राई ली है। दो चम्मच मैंने यहाँ पे मेथी दाना लिया है। चार चम्मच नमक, क्योंकि अचार में नमक थोड़ा ज़्यादा ही डाला जाता है। दो चम्मच हल्दी पाउडर और तीन चम्मच लाल मिर्च पाउडर। सबसे पहले हम एक कढ़ाई को गैस पे रख देंगे और इसके अंदर तेल डाल देंगे। जब भी हम कोई भी अचार बनाते हैं तो उसमें सरसों का तेल ही यूज करते हैं, क्योंकि सरसों का तेल ही अचार के लिए बेस्ट होता है। अब हमारे पास जो कटी हुई kerri है यानी कि कच्चे आम है, उसमें हम सभी मसाले ऐड कर देंगे। तो ये हल्दी पाउडर मैंने इसमें डाल दिया है। नमक भी हम डाल देंगे। नमक kerri के अचार में थोड़ा ज़्यादा डाला जाता है, क्योंकि kerri के अंदर खट्टापन होता है तो वो नमक को ज़्यादा ऑब्जॉर्व करता है और इससे खट्टापन भी थोड़ा कम होता है। सौंफ डाल देंगे। सौंफ को हम साबुत ही डालते हैं, क्योंकि इससे अचार के अंदर बहुत अच्छा स्वाद आता है। लाल मिर्च पाउडर भी मैंने इसमें डाल दिया है। मेथी दाना भी हम डाल देते हैं और कलौंजी। कलौंजी kerri के अचार में डालना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इससे इसके अंदर बहुत अच्छा स्वाद आएगा। और जीरा है ये हम बाद में यूज करेंगे। और ये जो राई है पीली सरसों, इसे हम पीस लेंगे। तो ये मैंने इसे दरदरा सा पीस लिया है, इसे हम इसमें बाद में डालेंगे। तो एक बार हम सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो जिस भी बर्तन में हम kerri को डालते हैं, या तो आप हाथ से इसे अच्छे से मिक्स कर दें या फिर इस तरह से हिला हिला कर और इसे अच्छे से मसालों के अंदर ऐसे मिक्स कर दें, जिससे कि मसाले हैं इसके ऊपर कोट हो जाएंगे और जो बचे हुए मसाले रहेंगे उन्हें हम बाद में यूज कर लेंगे। तो ये पिसी हुई जो पीली सरसों में हमने यूज की है उसे भी हम डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला देंगे। kerri ka achar बनाने के वैसे तो कई तरीके हैं, लोग अलग-अलग तरह से kerri ka achar बनाते हैं, पर हम जिस तरह से अचार बना रहे हैं ये अचार साल भर तक टिका रहता है। तो हमारा तेल गर्म हो गया है, अब हम इसमें जीरा डाल देंगे। जीरा पक चुका है तो अब हम इसमें हींग डाल देते हैं और गैस का हम ऑफ कर देंगे, क्योंकि हमें जीरा पकाने के बाद गैस को बंद कर देना है। हींग भी मैंने इसमें डाल दिया है। अब हम कच्चे आम में kerri इन्हें डाल देंगे।
तो एक बार कच्चे आम हैं जितने भी हमारे पास हैं उन्हें हम डाल दें और अच्छे से एक बार मिक्स कर देंगे। ऐसे इसे मिला दें। याद रखें कि जब ऑयल गर्म हो जाए और जीरा डाल दें, उसके बाद गैस को हमें बंद कर देना है। अब हम जो कैरी वाले बर्तन में नीचे जो मसाला बच, बचा हुआ है इसे भी डाल देंगे, क्योंकि जब हमने कैरी के ऊपर मसाला कोट किया था तो जो मोटा वाला मसाला है वो बच गया है, तो इसे भी हम अच्छे से इसके अंदर मिक्स कर देंगे। अगर आप कैरी के अंदर मसाला आधा घंटा पहले या फिर एक घंटे पहले मिक्स करके रख देते हैं तो कैरी के अंदर मॉइस्चर आ जाता है नमक से, तो मसाले वो अच्छे से कोट हो जाते हैं। तो मैंने यहाँ पे इसको इंस्टेंट मिक्स किया है, तो अच्छे से इसे मिक्स कर दिया है और ये हमारा achaar बन के तैयार हो गया है। जब तक हमारी कढ़ाई गर्म रहती है तब तक हम इसे बार बार में चलाते रहेंगे और जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा तो हम इसे एक एयर टाइट कंटेनर में भर कर और रख देंगे। और याद रखें, जो भी कंटेनर हम यूज करते हैं तो उसमें बिल्कुल ही मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, वो उसके अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारा जो achaar होता है वो ख़राब हो जाता है। और जब भी हम achaar को एयर टाइट कंटेनर के अंदर डाल देते हैं तो उसके ऊपर से तेल दिखता रहना चाहिए, यानी कि achaar है पूरी तरह से तेल में डीप होना चाहिए, नहीं तो हमारा achaar लंबे टाइम तक नहीं टिक पाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर साइड में दिए गए बेल बटन को प्रेस करें और लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें। धन्यवाद।